पेशेंट का HOSPITAL में इलाज पूरा हो जाता है, किंतु HOSPITAL उसको डिस्चार्ज नहीं करते और आप देखते हैं कि 10 दिन का आपका बिल 50 लाख रुपए हो गया है। ये एक उदाहरण है दोस्तों, आपने देखा होगा आए दिनों ऐसे हजारों उदाहरण आपके सामने आते हैं कि जहां पे HOSPITAL गुंडागर्दी करते हैं और केवल 3 दिन के 4 दिन के बिल को लाखों रुपए का बना देते हैं। और जब आपके डिस्चार्ज की बारी आती है तो कहते हैं कि हम तभी पेशेंट को डिस्चार्ज करेंगे जब पेशेंट का आप पूरा बिल भर देंगे। दोस्तों ऐसी सिचुएशंस में कहां से लाएं 20 लाख रुपए? या दूसरी सिचुएशन आती है कि आपके परिजन का इलाज होता है और आपका परिजन एक्सपायर कर जाता है, उनकी मृत्यु हो जाती है और HOSPITAL कहते हैं कि हम डेड बॉडी नहीं देंगे, अपनी मॉर्चरी में डेड बॉडी को रख लेते हैं और डेड बॉडी देने से इनकार कर देते हैं। कहते हैं कि पहले आप हमारे लाखों का बिल चुकाइए और उसके बाद हम आपको डेड बॉडी देते हैं। दोस्तों क्या इस तरीके से पेशेंट के डिस्चार्ज को रोकना या उसके मृत शरीर को उसके परिजनों को ना देना, क्या ये कानूनन अपराध है? जी हाँ दोस्तों, दोस्तों ये अपराध है Section 340 IPC, जिसे कहते हैं WRONGFUL CONFINEMENT। गलत तरीके से किसी भी व्यक्ति को एक चार दीवारी के अंदर कैद करके रखना, चाहे वो HOSPITAL हो या चाहे वो कोई और जगह हो। तो दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं HOSPITAL के द्वारा करने वाली इस की जाने वाली इस गुंडागर्दी को, जिसके अंदर आपके ऊपर लाखों का बिल डाला जाता है और आपको डिस्चार्ज नहीं दिया जाता या आपके परिजन का पार्थिव शरीर आपको देने से इनकार कर दिया जाता है। तो दोस्तों ऐसे में आपको घबराने की जरूरत नहीं है। अगर आपके कानून के अंदर ये अपराध है तो इसका जरूर कोई सॉल्यूशन भी है और उस सॉल्यूशन को भी दोस्तों आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि क्या आप करें, क्या चुटकियों में एक ऐसा आप उस टाइम पे एक एप्लीकेशन मूव करेंगे और कहाँ मूव करेंगे वो मैं आज इस वीडियो में बताऊंगा कि जिसके बाद पुलिस को वारंट्स इशू होंगे और HOSPITAL के लिए मजबूरी हो जाएगी कि वो बिना बिल लिए illegal तरीके से जो उसने बनाया गया है उस बिल को बिना लिए भी वो आपको उसको, उसको आपके पेशेंट को छोड़ना पड़ेगा। तो आइए दोस्तों बढ़ते हैं इस वीडियो में। तो आप क्या करेंगे, यदि HOSPITAL आपके पेशेंट को डिस्चार्ज नहीं कर रहा है या उसकी डेड बॉडी को आपको नहीं दे रहा है, तो दोस्तों आप अपने इलाका magistrate, junior magistrate of first class या अपने District Magistrate या Sub Divisional Magistrate के सामने आप एक एप्लीकेशन लेके जाएंगे और वह एप्लीकेशन Section 97 ऑफ Cr.P.C के तहत आप उनको देंगे। दोस्तों Section 97 Cr.P.C वो ब्रह्मास्त्र है जिससे कि यदि किसी व्यक्ति को illegal तरीके से कन्फाइन किया गया है, चाहे वो HOSPITAL ही क्यों ना हो या कोई और जगह ही क्यों ना हो, तो ऐसे में जो Magistrate है उनके पास एक ऐसी पावर होती है कि जिससे कि वो पुलिस को डायरेक्शन देते हैं और एक वारंट इशू करा जाता है कि आप जो जिस जो व्यक्ति इलीगली कन्फाइन जिसको किया हुआ है उसको कोर्ट के सामने, अदालत के सामने पेश करें। दोस्तों, जब आप ये एप्लीकेशन मूव करेंगे और, अ, Magistrate साहब को ये बताएंगे कि आपका पेशेंट HOSPITAL में इतनी तारीख को उसका एडमिशन हुआ था और इतनी तारीख को वो ठीक हो गया था और इतने दिनों से उसको गलत तरीके से इलीगली कन्फाइन किया गया है और उसका डिस्चार्ज नहीं दिया जा रहा है, तो ऐसे में Magistrate साहब तुरंत कार्रवाई करते हुए नियर बाई पुलिस स्टेशन के एसएचओ को तलब करेंगे और उनको डायरेक्शन इश्यूज की जाएंगी और वारंट्स इशू किए जाएंगे उस HOSPITAL के खिलाफ कि जाइए वहाँ पे कार्रवाई कीजिए और उस पेशेंट को लेके अदालत के सामने पेश कीजिए, यह जानने के लिए कि क्या वह व्यक्ति इलीगली confined सच में था। और यदि वह व्यक्ति वहां पर आके कोर्ट में बयान देता है जज साहब के सामने कि उसे इलीगली confined किया गया हुआ था, केवल और केवल इस बात को लेके कि उसे लाखों का बिल उसके सर के ऊपर डाल दिया गया है और जिसकी कि सही तरीके से HOSPITAL जवाब नहीं दे पा रहा है कि वह लाखों का बिल उसके ऊपर कैसे बनाया गया। तो दोस्तों, सेम सिचुएशन है, यदि डेड बॉडी जो अगर किसी आपके परिजन का पार्थिव शरीर HOSPITAL देने से मना कर देता है तो इसी तरीके से आप अपने इलाका Magistrate, Sub Divisional Magistrate या District Magistrate के पास जाके Section 97 Cr.P.C की पावर का इस्तेमाल कर सकते हैं और पुलिस इसकी कार्रवाई करेगी और HOSPITAL से तुरंत उस आपके रिलेटिव को छुड़वा कर वह लेके आएगी। तो दोस्तों, ऐसी सिचुएशन में आप बिल्कुल भी ना घबराएं और यह आपको आपका कानून यह शक्ति देता है और ये पावर देता है आपके एडमिनिस्ट्रेशन को कि वह उस HOSPITAL के खिलाफ Section 340 इंडियन पीनल कोड के तहत कार्रवाई कर सकता है illegal confinement के जुर्म में। तो दोस्तों, आप जुड़े रहिए हमसे इसी तरीके के और वीडियोस के लिए। धन्यवाद।